अब बात करते हैं यहाँ पर Regression क्या होता है। तो Regression, यहाँ पर Regression और classification हमें दो चीज़ें देखने को मिलती हैं। अब Regression क्या होता है, ये जो है सिंपली आपको समझाने की कोशिश करूं तो Regression जो है वो एक प्रोसेस होती है रिलेशन निकालने की एक डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट वेरिएबल के बीच में। अब मतलब जैसे कि आप समझ सकते हो हमें आ, ये क्या रख, तो जैसे कि यहाँ पर आपको बता देता हूँ, जैसे हमें एरिया ऑफ सर्कल चाहिए, सर्कल का एरिया हमें निकालना है, तो हमने एक रिलेशन निकाल लिया, जैसे कि रेडियस और एरिया के बीच में हमने एक रिलेशन निकाला, जो कि एक रिलेशन निकल कर आया एरिया और रेडियस के बीच में, वो निकल कर आया पाई आर स्क्वायर। तो अगर हमारे पास आ, पाई आर स्क्वायर में हमें रेडियस दे दे तो हम एरिया निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमारी ये चीज़ निकल कर आ गई है। तो इस तरह से मैंने थोड़ा सा समझाया, लेकिन यहाँ पर ये इसी तरह पर काम करता है Regression. अब ये क्या करता है, हम काफ़ी सारे हमारे पास डेटा होता है, अब डेटा के हिसाब से हमें कुछ और चीज़ आउटपुट में चाहिए, तो हम डेटा के हिसाब से चेक करते हैं कि इस वैल्यू पर हमें क्या आउटपुट मिल रहा था, इस वैल्यू पर क्या आउटपुट मिल रहा था, और इसी तरह से हम चेक करते करते ना काफ़ी सारे डेटा से एक यहाँ पर रिलेशन निकाल लेते हैं एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल और एक डिपेंडेंट वेरिएबल के बीच में। अब इससे हम क्या कर सकते हैं, जब हमारे पास रिलेशन आ गया तो हम फ्यूचर में कुछ भी प्रिडिक्शन कर सकते हैं, जैसे कि हमें किसी भी हाउस का प्राइस निकालना हो या फिर मार्केट में स्टॉक वगैरह की वैल्यू क्या होने वाली है, किस तरह से, इस तरह से हम रिलेशन निकाल सकते हैं। तो सिंपली क्या होगा, हमारे पास एक वेरिएबल होगा एक्स और हमारे पास आउटपुट में जो मिलेगी वैल्यू वो होगी वाई। तो हमें एक्स की वैल्यू बतानी है और जो आउटपुट में वैल्यू चाहिए वो हमारे पास वाई निकल कर आ गई। अब यहाँ पर थोड़ा ना आपको एक पिक्टोरियली आपको बताने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर ना सिंपली मैंने एक लीनियर Regression का यहाँ पर आपको ग्राफ दिखा रहा हूँ। इसमें हमने क्या करा, मान लो ये हमारे पास इंफॉर्मेशन निकल कर आई कि इस वैल्यू पर हमें एक ये वैल्यू मिली, ये वैल्यू मिली, ये वैल्यू मिली, ये वैल्यू मिली। इस तरह से आप देख सकते हो एक लाइन में हमारे वैल्यू निकलती जा रही है। तो हमने ना इन पॉइंट्स से मिलाकर ना एक लाइन बनाने की कोशिश करी। अभी हमारे पास लाइन निकल कर आ गई, तो एक हमारे पास एक लीनियर रिलेशनशिप निकल कर आ गई है। मतलब कि हमारे जो पास पुराने डेटा थे उनसे हमें ये ये वैल्यूज़ निकल कर आई और उन वैल्यूज़ के ना बीच में हमने साथ में मिलती जुलती एक लाइन सी क्रिएट कर दी। अब इससे क्या हो गया, हमारे पास एक आगे का ना रिलेशन निकल कर आ गया जिससे हम और किसी अदर वैल्यू को रखकर वो वैल्यू निकाल सकते हैं। ये एक्स एक्सेस है और ये वाई एक्सेस है। तो इस तरह से एक बोल सकते हो y is equal to m x plus c वाला सा हमारा कुछ यहाँ पर रिलेशनशिप निकल कर आ चुका है। अब ये हमारा लीनियर भी हो सकता है, ये हमारा नॉन लीनियर भी हो सकता है, ऐसे इस तरह से कर्व में भी हो सकता है, ये हमारा इंक्रीजिंग भी हो सकता है, डिक्रीजिंग भी हो सकता है। तो इस तरह से हम एक रिलेशनशिप निकाल देते हैं डेटा का यूज करके।
तो इसी तरह अब यहाँ पर थ्योरी के हिसाब से कुछ एग्जांपल बता देता हूँ। जैसे वेदर फोरकास्टिंग करनी है हमें <clears throat> तो हम क्या करेंगे, पुराने वेदर का यूज़ करेंगे, मतलब पहले के डेटा का यूज़ करेंगे कि इतनी ह्यूमिडिटी थी और इतना ये सब था तो हमारा वेदर इस तरह का निकल कर आया था। इस तरह से काफ़ी सारे वेदर के यहाँ पर हम डेटा कलेक्ट करेंगे और उसके बेस पर एक एल्गोरिदम बनाएंगे जो कि हमें बता सकता है कि इस कंडीशन में अब बता सकता है कि आगे क्या हमारा वेदर होने वाला है, बारिश होगी या फिर नहीं होगी, टेम्परेचर कैसा होने वाला है। इस तरह से रिलेशनशिप जो निकल कर आई थी इनपुट और आउटपुट की, तो हम उनके बीच का रिलेशन का यूज़ करके वेदर फोरकास्टिंग कर सकते हैं और भी काफ़ी सारी चीज़ें कर सकते हैं। अब देखो यहाँ पर कुछ टाइप्स भी हो सकते हैं डेटा यहाँ पर Regression के कुछ एल्गोरिदम्स के, जो कि आप सिर्फ नाम याद रख सकते हैं, याद रहते हैं तो अच्छी बात है, नहीं रहते कोई बात नहीं। तो यहाँ पर आप बात करते हैं आगे जो कि है हमारी classification. तो classification जो है वो Regression से थोड़ी अलग होती है <clears throat> और इनको थोड़ा अलग अलग समझने की कोशिश भी करना। तो classification में जो आउटपुट हमारा निकल कर आएगा, जैसे ही हमारा Regression था उसमें क्या था, हमारे पास कोई भी वेरिएबल वैल्यू थी जो कि हमने इनपुट में डाली और आउटपुट में कुछ भी वैल्यू आ सकती है जो भी हमने डाली है। लेकिन classification में क्या होगा, जो भी हमारे पास डेटा है उसमें जो आउटपुट निकल कर आएगा वो एक कैटेगरी में होगा, या फिर यस या फिर नो होगा, ट्रू और फॉल्स होगा, या फिर कुछ और हो सकता है। मतलब हमारे पास एग्जांपल बता दूं, मेरे पास एक काफ़ी सारा कलेक्शन है कपड़ों का, तो यहाँ पर हमारे पास इनपुट में है कपड़े, तो यहाँ पर अलग अलग कलर के रेड ग्रीन ब्लू, हमारे पास काफ़ी सारे कलर हैं। तो हमने सिर्फ आउटपुट में जो कैटेगरी रखी है वो है रेड ग्रीन और ब्लू। तो रेड कलर से मिलते जुलते कपड़े हमने रेड में डाल दिए और ग्रीन से मिलते जुलते ग्रीन में डाल दिए और इस तरह से मिलते जुलते उसमें कर दिए। मतलब आउटपुट जो है वो हमारा कुछ फिक्स होने वाला है। अब मैं यहाँ पर एग्जाम्पल आपको बता दूं, कल बारिश होगी या फिर नहीं, तो यहाँ पर हमारा जो आउटपुट होगा वो हमारा होगी या फिर नहीं होगी। तो आउटपुट में हमारा कुछ ऐसा नहीं है कि अलग अलग वैल्यूज हो सकते हैं, उसका आउटपुट हमें पता होता है, मतलब या तो ये होगा या तो ये होगा, या फिर आउटपुट में दो वैल्यू हो सकते हैं, तीन वैल्यू, चार वैल्यू, जितने भी हो सकते हैं वो हमें पता है। अब देखो इसमें क्या होता है, कंप्यूटर प्रोग्राम को जो है हम पुराने काफ़ी सारे डेटाबेस देते हैं और उसकी ट्रेनिंग कराते हैं, जिसके हिसाब से वो यहाँ पर उस डेटा का यूज़ करके ना कैटेगरी डिवाइड कर देता है डेटा की डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस में। बस हमें इनपुट दो और वो आउटपुट में उसमें से सेलेक्ट करके बता देगा कि ये वो चीज़ होने वाली है। <clears throat> तो अब एग्जाम्पल आपको बता देता हूँ, जैसे कि ईमेल स्पैमिंग है। ईमेल में आप देखेंगे जो भी स्पैम ईमेल होते हैं वो स्पैम की कैटेगरी में चले जाते हैं और बाकी जो प्रमोशनल होते हैं वो प्रमोशनल में और जो मेन होते हैं वो प्राइमरी में चले जाते हैं। तो हम बेसिकली यहाँ पर अब तीन मान के चल रहे हैं, तीन कैटेगरी होती है और भी होती है वैसे तो। तो उसने पुराने ईमेल का डेटा कलेक्ट करा, उसकी यहाँ पर ट्रेनिंग करी हमने और उसने फिर पहचानना शुरू कर दिया कि यहाँ हमारे पास इस तरह के ईमेल को मैं स्पैम में डालूंगा और जो बाकी है इस तरह के उनको प्रमोशन में और जो मेन है उसको प्राइमरी में मैं डाल दूंगा।
तो अब क्या करेंगे, जितने भी हमारे पास मेल आएंगे वो सिर्फ तीन ही कैटेगरी में डिवाइड होने वाले हैं, जो कि हमने पहले से आउटपुट डिसाइड कर रखा है। वो हो गया स्पैम हो गया, प्राइमरी हो गया और यहाँ पर प्रमोशनल हो गया। तो इस तरह से ईमेल स्पैमिंग, स्पैमिंग वाला यहाँ पर चीज़ काम करती है। अब इसके भी classification हो सकता है एल्गोरिथम की, जो कि अलग-अलग हो सकते हैं, जो कि आप देख सकते हो। तो अब डेटा और सॉरी यहाँ पर आप Regression और Classification को आप अच्छे से समझ गए होंगे, लेकिन आपकी एक बार दिमाग की एक्सरसाइज कराने के लिए आपसे कुछ पूछता हूँ। टाइम स्टैम्प डालकर नीचे कमेंट में मुझे बताना इसका क्या आंसर होने वाला है। आ, ये वीडियो आपको पसंद आई या फिर पसंद नहीं आई, ये Regression हुआ या फिर classification हुआ, नीचे कमेंट करके अभी बताओ। इस वीडियोस पर एक महीने में कितने व्यूज आने वाले हैं, ये Regression हुआ या फिर classification हुआ, आंसर नंबर टू डाल के कमेंट सेक्शन में अभी बताओ। और, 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 अ, ये कल, कल जो है इसकी, कल इस, कल आपका टेस्ट होने वाला है या फिर नहीं होने वाला है, वो नीचे कमेंट करके बताओ। आप मेल हो या फिर फीमेल हो, ये Regression हुआ या फिर classification हुआ, इसके बारे में आंसर दो। और अ, अ, मुझे कोई घर लेना है और उसका प्राइस मुझे पता है कि इस हिसाब से पर स्क्वायर फीट इतना प्राइस है, तो उस हिसाब से उसका प्राइस कितना होगा, वो एक हमारा Regression हुआ या फिर classification हुआ, वो नीचे बताओ। और कल बारिश होगी या फिर नहीं होगी, ये classification हुआ या फिर Regression हुआ, ये नीचे कमेंट करके बताओ। तो थोड़ी दिमाग की एक्सरसाइज करो और जैसे आपने ये इसके आंसर दे दिए ना, तो समझ लो आपको Regression और classification के बीच में डिफरेंस समझ में आ गया और आप सब कुछ समझ गए होंगे। तो अब आपने एक्सरसाइज कर ली होगी, वीडियो पॉज करो, काम करो जल्दी से, <clears throat> मजाक नहीं कर रहा, जल्दी कर आओ, ये कमेंट सेक्शन में आंसर देखा आओ। अगर आपने आंसर दे दिया तो अब आते हैं इसके डिफरेंस के बीच में, इसका कंपैरिजन देख लेते हैं क्या क्या डिफरेंस है, जो कि आपको ऑलरेडी पता ही है, उसी को यहाँ पर हमने यहाँ पर लिख रखा है। अगर आपने ये वो आंसर दे दिया तो अब इसके डिफरेंस को आप इजीली समझ पाओगे। तो classification में क्या होता है, हमें डिस्क्रीट वैल्यू मिलती है आउटपुट में, मतलब कुछ फिक्स्ड वैल्यू होती है वही हमें देखने को मिलती है। लेकिन Regression में हमें कंटिन्यूअस नेचर होता है और हमें एक रियल वैल्यू मिलती है, कुछ भी हो सकती है, मतलब हम उसको प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, लेकिन डिस्क्रीट में हमें कुछ फिक्स्ड वैल्यू होती है वो हमें आउटपुट में मिलती है। दूसरे पॉइंट में भी कुछ ऐसी चीज़ लिखी है कि इनपुट हम एक्स देंगे तो हमें वेरिएबल वाई जो होगा वो हमारा डिस्क्रीट होगा classification में और इसमें कंटिन्यूअस होगा। और हम Regression जो है वो कंटिन्यूअस डेटा के लिए यूज़ करते हैं, उसके साथ यूज़ करते हैं, और हमें इसको और classification को हम डिस्क्रीट डेटा के साथ यूज़ करते हैं। और हमें Regression में क्या करते हैं, हम बेस्ट फिट लाइन ढूंढते हैं। जैसे कि मैंने वो ग्राफ दिखाया था ना, उसमें पॉइंट्स थे और उसमें एक ऐसी लाइन बनाई थी जो कि सभी से थोड़ी मिलती हुई जा रही हो, एक सीधी सी लाइन बनाने की कोशिश करी थी, वो हमारा Regression था। और classification में क्या करते हैं, हम डिसीजन की जो है बाउंड्री बनाते हैं जिससे हम डिवाइड कर सके डेटाबेस को अलग-अलग क्लासेस में। इसका भी मैं एक बार आपको चार्ट या फिर ग्राफ टाइप दिखाने की कोशिश करता हूँ।
तो अभी आप देख सकते हो ये हमारा Regression वाला है जो कि वैसा ही है जो कि मैंने आपको पहले दिखाया था। हम जो हमारा आउटपुट था, जो हमारा वैल्यूज़ थी, उसके हम एक लाइन बनाने की कोशिश करी थी। लेकिन classification में हम क्या कर रहे हैं, वो हम यहाँ पर डिवाइड कर रहे हैं। यहाँ पर एक तरह की वैल्यू इस तरह की थी और एक तरह की हमारी वैल्यू इस तरह की थी, तो हमने उनके बीच में डिवाइड करने के लिए यहाँ पर बीच में उनको डिवीजन में डाल दिया। अगर तीन चीज़ें हैं तो हम यहाँ से ऐसा सर्किल से बना सकते हैं और इस तरह से ये हमारा ब्लू वाले को एक एक कैटेगरी में सर्किल से बना सकते हैं और इसको एक तीसरी अगर अगर और कैटेगरी होती है तो उस तरह से सर्किल में डिवाइड करने की कोशिश करते हैं। तो इस तरह से हम उसको कैटेगराइज करते हैं, अलग अलग सेपरेट करते हैं। लेकिन यहाँ पर हम एक स्ट्रेट लाइन बनाने की कोशिश करते हैं, मतलब एक, एक लाइन बनाने की कोशिश करते हैं जो कि इन सभी पॉइंट से मिलकर जा रही हो ताकि रिलेशन बन पाए। तो यहाँ पर Regression का हम यूज़ करते हैं वेदर प्रेडिक्शन के लिए, हाउस की प्राइस को प्रेडिक्ट करने के लिए। और ये जो हमारा classification होता है वो हम काफ़ी सारे चीज़ों में यूज़ कर सकते हैं, स्पैम ईमेल को डिटेक्ट करने के लिए, कैंसर सेल की आइडेंटिफाई करने के लिए, उनको डिफरेंट कैटेगरी में डिवाइड करने के लिए। बेसिकली यहाँ पर एग्जाम्पल की आप डिफरेंस लिख सकते हो। और यहाँ पर जो है आपका जो Regression हो सकता है वो लीनियर भी हो सकता है, नॉन लीनियर भी हो सकता है, जो कि मैंने बताया था। एक स्ट्रेट लाइन भी बनकर आ सकती है लीनियर, और नॉन लीनियर भी हो सकती है, कर्व बन के आ सकती है, इंक्रीजिंग भी डिक्रीजिंग भी हो सकती है। और ये जो हमारा classification होगा वो बाइनरी classification भी हो सकता है, मल्टीपल क्लास भी हो सकता है। बाइनरी से मतलब दो कैटेगरी में भी आउटपुट मिल सकता है, येस और नो, ट्रू और फॉल्स, हाँ या ना, इस तरह की दो कैटेगरी में भी हो सकता है, या फिर मल्टीपल कैटेगरीज में हो सकता है, रेड ग्रीन ब्लू वाला जो एग्जाम्पल दिया था तीन कैटेगरी थी। तो इस तरह से अलग अलग आउटपुट में क्लासेस हैं तो वो अलग अलग में भी हो सकता है।